कभी आपने पलाश के पुष्प को देखा हैं? कितना सुन्दर होता है? लाल, रक्तवान, चमकीला किंदू उसमें सुगंध नहीं होती इसी कारण वो केवल देखने योग्य होता है आप देखेंगे कि उसका उपयोग पूजा में नहीं किया जाता उससे परिमल नहीं बनाया जाता ऐसे ही हमारे जीवन में कई सारे ऐसे लोग है इनको सम्मान अरज़त करना पड़ता है यदि आप एक उच्च कुल में जन में हो यदि आपके पास सब कुछ है धन है, आईश्वर्य है सब कुछ आपको पहले से प्राप्त है तब भी ये संसार आपको सम्मान नहीं देगा तब तक नहीं देगा जब तक आप अपने भीतर गुण नहीं जागरत करते श्रिष्ट कर्म नहीं करते अपने भीतर सकारात्मक्ता की ये सुगंध जागरत नहीं करते तब ये सब करोगे तभी संसार सम्मान देगा अब आपके उपर निर्भष करता है क्या आप पलाश का पुष्ट बनना चाहते हैं या कोई और पुष्ट बनना चाहते हैं जो सुगंदित हैं जो अपनी सुगंदित संसार में फैलाता है आईए और मेरे साथ प्रेम से कहिए राधे राधे